अ area मिरोधी छ्पा को डेश से खकदेड़ना है विहार से खदेड़ना विहार से इनको खदेरजा जा चुका है अब देश से खदोबर किया जाए प्रकिकार मंत्री को तो एक मंद इसमें ऐसा लग रहा है कि पार्टी विसेस ने जिनके मंत्री है यह जानवुच के उक्साया हुआ कहा हुआ सब्द है और उससे अगर सरकार टूटती है तो यही जग जाई रहे हैं नितिस कुमार के द्वारा लेकिन आए दिन जो राजनीती गती विधिया है जो यह सब हो रही है यह समाच के लिए बड़ा दुर्भाग्य पूर्श आप देख रहे हैं न्यूस पोड़नेशन और मैं हूँ आपके साथ रजी श्याद बिहार में महागडवंधन की सरकार चल महागडवंधन की सरकार में दराड़े पैदा दिखनी शूरू हो गई है हाला कि इस समय हम है पत्ना सिटी में और हम आपको बता दे कि जिस तरह से चंसेखर गे द्वार जो रामचरीत मानस पर विवादित बयान दिया गया था उसके बाद महागडवंधन के दलों में यान सबसे बड़ा सवाल यहां पर यह है कि क्या इन रामचरीत मानस के बहाने बिहार में एक नए राजनीतिक समीकरन की पड़कता तो लिखनी शुरू नहीं कर दी गई है सवाल यह उड़ता है कि बिहाड में क्या एक वार फीर से नए राजनीतिक समीकरन बनने जा रहा हwang या फीर नहीं क्या फीर बिहार में नीति शुमार एक बार फीर पलती मार सकते हैं या फिर मध्यवधी चुनाप के असार दिख रहा है, इनहीं सब बातों को टटोलें यहां पर कुछ आम लोग के साथ साथ है राजनितिक पार्टियों की लोग भी है उनसे हम जानेंगे कि आखिर बिहार में यह जो महागडवंधन की सरकार है किस और बर रही है कल ही तेजिस्वी यादव जी डिप्टी सीम बिहार उन्होंने एक ट्विट किया था कि बिहार में महागडवंधन जो है अटूठ है यह जो महागडवंधन बनी है यह बिहार ही नहीं पूरे देश देश के लिए बनी है क्योंकि अरच्छन भीरोधी भाजपा को देश से देरा जा चुका है अब देश से खदरनी के बारी है जो दोजार चौविस में इसको पुड़ा किया जाएगा और रहा बात सी राम चरीश मानत जैसे पवित्र गरंथ हिंदू के आस्था का आस्था से जूरा हुआ है अपुड़े देश के जितने भी धर्मावलंबी लोग है धर्मी के चीजों से सरुकार रखते हैं उन सब के लिए एक आदर्स गिरंथ है इसके बारे में जो सिच्छा मंतरी बिहार प्रोफेसर चंद सेखर जी ने जो ब्यान दी है इस ब्यान को सबसे पहले मैं बहुत कई निंदा करता हूं घोर निंदा करता हूं और ऐसे सिच् करण आज आप देख रहे होंगे जिस तरह से नुपूर सर्माजी ने कुराने पाक के खिलाप जो भी टिपनी की तो उनसे जाकर के जो है भाजपा से उनको निसकासन के लिए पुरे देश से बावाल मचा सबी लोग ने उनसे जाकर उनके उपर करवाई कि मांगे भाजपा करनुन मंतरी विहार को जब उनके सर्टिपिकट पर आच आया तो मन्यमुख मंतरी जी ने उनका कानुन मंतरी का पद जो है ना उनसे पदमुक्त किया जिस तरह से यहां पर लालु जी को चाहिए कि यता सीगर है क्योंकि पुरा देश यह चारी है पुरा देश से अवाज उठ रहा है कि आईसे जाकर के अपरभावी जो सिच्छा मंतरी है जो इतना गंदा ब्यान दिया है इनको जाकर के जो है सिच्छा मंतरी के पस से मुक्त करकर कि इनकों विधाइकर सपदमुक्त कि आ जाए क्या लगता है कि राम चरित्मानस को जीस्तर से विवाद उत्खरा हुआ है अब मैं क्या लगता है बिहार में सरकार चल पाएगी क्योंकि दोनों एक दूसरे पत्रण्स करें देखें जैसा कि आप जानते हैं कि भारत एक लोगतांत्रिक जैसे और स्री राम चरित्मानस जींकैत पर आकुछ पंक्तियों को लेकरने साहिससा बताविला इनक्षा पूछा क्या सर्कार चल पाएगी हाँ सरकार तो तूट है महागडबंदन ने तूट है बिहार में बिल्कुल निची तोर पर जो है यह जो है दोजार पचीस तक विहार में मुख्मंत्री निदीश कुमार जी रहेंगे क्योंकि जनता ने जो मेंड़ दिया है आपको याद होगा पिछले तीनों चुनाओं में मुख्मंत्री के लिए उनको मेंड़ दिया आज भी हमारे मुख्मंत्री निदीश कुमार जी है आप महागडबंदन को चलना है तभी तो जाकर कि इस तरह का जो भी आप पतिजनक चीज़ों तो उस पर जो कारवाई किया जाता है इन पर भी निची तोर पर कारवाई होग देखिए ऐसा है 2020 के चुनाव हुआ तो जनता ने मेंड़ेट एंड़ेक 8 वंदन को दिया यह सोच के दिया कि नितिश कुपार की चेहरा थी और केंदर में नड़ेंदर मूदी की चेहरा थी डबल इंजन की सरकार थी इसी चेहरा पर जनता ने मेंड़ेट अपना मुहर अब लगा कि हम बिहार की राजनी से बाहर जाना चाहते हैं देश के प्रधान मंतरी बनेंगे यह कुरसी के लोब में घट मंतर ने के कारण जब इनको पता चला कि देश में परधान मंत्री की भैकेंसी के रूप में बीपक्स में भी ममता पनर जी केजरिवाल जी ऐसे कई एक लोग हैं तो उनको अब लगा कि कहीं जगा हमको अब उपर में भी नहीं मिलेगा और इस तरह से हमको कहीं परधान मंत्री बनने को की चांस नहीं है तो इनोंने अपने मंत्रियों के दुआरा अमाधित ब्यान द्याबा कर गए और सरकार को किसी तरह से तूट जाना इनकी मंसा जाहिर करता है और रह गया भारती जनतापाटी को भारती जनतापाटी कताई अब इनको साथ में नहीं लेगा क्योंकि ये आदमी को जीरो से हीरो बनाने में अगर निभाया है कोई दल तो भारती जनता पार्टी निभाया है जब उनके कोई बावजूद नहीं थी उस समय भारती जनता पार्टी ने इनको मुखमंत्री के चेहराग गरूप में बिहार में देने के काम किया जब इनको अगर यतना ही कबलियत है यह कि इनके पार्टी में इतनी दम है तो यह केले आके बिहार में एक वर्लर के देख ले कि इनको क्या उकाद पाता जनता दे देगी जनता बदा देगी कितना उकाद में नितिश्कुमार की पार्टी है जनता दली उनाइटेड हमको तो नहीं लगता है कि आज के पड़ियस में कोई बड़ी पार्टी है जो जनता ने 2020 में देखा दिया इसलिए हमको लगता है कि सरकार जाए उससे भाजपा कोई चिंतित नहीं है भारती जनता पार्टी खुद सरकार बनाएगी फूल बहमत ने बनाएगी सरकार जाती है एक मंत्री के बियान से बड़ा बिहार के लिए दुरभागे पुर्ण होगा इस तरह से सरकारे एक मंत्री के बिवाद से चली जाए मंत्री को हटाया सकता उनका बिवाद अगर यह नहीं है तो एक मंत्र इसमें ऐसा लग रहा है कि पार्टी विसेस ने जिनके मंत्री है यह जानवुच के उकसाया हुआ कहा हुआ सब्द है और उससे अगर सरकार तूटती है तो सरकार जा रही है तो नितिश जी का चेहड़ा खराब होगा कि आप एक मोट्री बिधाएक और सांसत का गठरी बांधे हुए है इस गठरी को कभी इधर ले जाते हैं गभी को कभी इधर ले आते हैं तो बिहार में देवलपमेंट की बात onds-नी तो बात सरकार जाएगी कभी उस बात पिस पुलिक को आप काम करने के लिए का रहे हैं कि वलपमेंट का विकास करना कशों के और सब चीज का बात देखा जा कि वह सरकार बनाने बिगारने में समय बीचता जा रहा है तो बहुत गलत माना जाएगा आम जनता में और आम जनता क्या सोचेगी कि हम क्या मेंड़ेट क्या देते हैं और क्या हो रहा है तो ऐसे में तो सही में अब निर्वाचन आयोग को एक बिल लाना चाहिए जिसमें की साफ पता हो कि बाई जो एलेक्शन जिस गड़वंधन के साथ रहे वही सरकार रहेगी और बाद में जो गड़वंधन बनाई जाती है तो पबली के साथ धोखा की जाती है यह बरा बाजी आ रहे है उसे क्या लगता है देखिए यह बेन बाजी आ रही है यह महां गड़वंधन को जो मुख नेता है तेश्वी यादव या नितिश कुमार इनको सोचना चाहिए कि अपने अपने मंत्री को दबाब जो गड़वंधन मना था उसमें बोला गया था कि लालु को अगर नाम करें तो तो उसका आउ काच करता है में बोलबेक करेंगा आज इन इस कुमार जी भोलें आई इंटेस्पी जी खालिज कर दी है जब में सुप्रीम हो खुद खालिज कर रहा है कि नहीं सही बोला तो नितिश जी को नीचे देखाने का बात है तो बार बार जैस करान इसमें जो में सुप्रीम हो है दोनों दलका महाकटवंदन गा उनको चाहिए कि एक मंत्री के हटाही देगे क्या दिक कत है दूसरा मंत्री बनेगा उन्हीं कर लेकिन यह एक दो मंत्री के कारण दो कब भीढ़ाय के कारण बिहार में चुनाव हो यी चुनाव किस्पर जनतीप दों बहूंता है जनता का लिए कि मंत्रि उनकोर पेंट्यसेटार चली अजुब تखoure है अचलूए जनता भारी पड़ेगा जनता पड़ेगा पैसा कुण देगा जनता देगा उन्हों के पकुल भड़ता जाता है चलिए के और अंति बगता है उनसे सवाले लेते हैं कि बता एक इस तरह बिहार तो तेजी से आगे की और बढ़ी रही है नितिसकुमार के द्वारा लेकिन आए दिन जो राजनीती गती विधिया है जो यह सब हो रही है यह समाज के लिए बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण बात है और राज्य के लिए भी और आगे यह लोग कहते हैं कि हम बड़े-बड़े काम करेंगे अभी छोटे-छोटे काम में लोग की यह इस्तिति है आगे ही लोग क अपने अपने दल के जो नेता हैं मुखिया है वो लोग अपने अपने जो विधायक है मंत्री है उनको अपने अपने कब्जे में रखे कि वह इधर उधर नहीं जाए और अलग उथल-पुथल ब्यान बाजी करने से बचे इससे आपकी राज की गडिमा पे ही लोग का उमलिव उठना शुरू है तो चलिए यह थे आम लोग के साथ साथ कुछ राजनीतिक पार्टी के लोग थे उनसे हम बात कर रहे हैं थे कि बिहार में जीस तरह से राजनीतिक घटना करम बदल रही है उन्हीं सब भीशवयों पर हम में बात चीत कर रहे हैं लेकिन आने वाले समय में देखना होगा कि यह राजनीतिक बयानवाजी जो है कब तक धरती है रजनीश यादब न्यूस पोनेशन पतना से थी